दोस्तों, आपके इमोशंस हमेशा आपको सही डायरेक्शन में लीड करते हैं। हमारी एक ऐसी बॉडी है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कोई भी यूजर मैनुअल के साथ नहीं आ रही। अगर आप एक वॉशिंग मशीन खरीदते हो तो उसके साथ एक बुकलेट आती है, जैसे आप देख सकते हो कि उस मशीन को कैसे यूज करना है। पर जो हमारी फिजिकल बॉडी है वो सबसे एडवांस्ड मैकेनिज्म है, एडवांस मशीनरी है, पर हमारे पास उसकी कोई गाइडेंस नहीं है, कोई भी बुक नहीं आई उसके साथ। बुक है बट वो इंटरनल है, एक्चुअली इंटरनल यहां पर है। आपके इमोशंस हमेशा आपको लीड करते हैं कि कौन से डायरेक्शन में आपको जाना चाहिए। एक एग्जाम्पल लेते हैं, आपको कोई दोस्त बोलता है कि चल यार मेरे साथ डिनर पे चल। आपके पास दो ऑप्शन है, आप जाओ या ना जाओ। आपकी मान लो इच्छा नहीं है जाने की, बिल्कुल इच्छा नहीं है जाने की, और आप बोलते हो कि नहीं नहीं यार मुझे इच्छा नहीं कर रही, पर वो दोस्त फोर्स करता है कि चलना यार मेरे साथ, कितने दिनों बाद आया हूं मैं, और आप बोलते चल ठीक है। तो क्या हो रहा है, जब आप कन्विंस हो कि आपको नहीं जाना और आप जाते हो उस अनकन्वेंशन के साथ कि मुझे नहीं होना चाहिए यहां पर, मुझे नहीं हैंग आउट करना उस पर्सन के साथ, आप जाते हो तो आप एक क्या कर रहे हो, एक इमोशनल बॉडी क्रिएट कर रहे हो। वो इमोशनल बॉडी जाके इकट्ठी होती है आपकी बॉडी के अंदर। अब जैसे ही वो इमोशनल बॉडी आपके अंदर जा रही है, वो इमोशंस इकट्ठे हो रहे हैं, आप ये मान सकते हो कि एक ज्वालामुखी में, एक वॉल्केनो में हम वो इमोशन फेंकते हुए जा रहे हैं। अब कई बार कोई ऐसा पॉइंट आएगा आपकी लाइफ में जहां पर वो इमोशन फट के बाहर निकलेगा। अब वो जो गुस्सा है आपका निकल सकता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप किसी दोस्त के लिए वेट कर रहे हो और वो नहीं आया पांच मिनट तक, और आपको अचानक से उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा आएगा और आपको रियलाइज नहीं होगा कि यार इतना गुस्सा क्यों आया। रैशनली आप सोचोगे क्यों आया मुझे उस पर इतना ज्यादा गुस्सा, कोई रीजन नहीं था। अब वो रीजन इसलिए नहीं था क्योंकि आप उस इमोशन को दबाते हुए आए हो। हमको बचपन में बहुत अच्छा ट्रेन कर रखा था हमारे पेरेंट्स ने। अगर हमको रोना आता था, हमको बोलते थे कि चुप हो जा, रोना बंद कर। तो वो रोना बंद कर क्या हो रहा था, उस वो बच्चे का एक्चुअल मैकेनिज्म ये था कि वो अपने इमोशंस को बाहर निकाले, अंदर ना रखे। पर क्या हो रहा था, जैसे ही हम उस बच्चे को बोलते हैं कि रोना बंद कर, वो इमोशन दब जाता है। उस इमोशन के साथ इमोशनल मेमोरी भी दब जाती है, इमोशनल कर्मा भी दब जाता है। तो वो कर्मा को रिलीज नहीं कर पाते, उसको ट्रांसम्यूट नहीं कर पाते। अब जब तक आप उसको ट्रांसम्यूट नहीं कर पाओगे, वो बॉडी में ठहर कर स्टैग्नेंट हो जाएगा। आप देख सकते हो, अगर आप एक पानी को स्टैग्नेंट रखते हो, कुछ हिलाते नहीं हो, कुछ मूवमेंट नहीं करते हो, कुछ टाइम बाद वो पानी ड्रिंकेबल नहीं होगा, उसकी प्रॉपर्टीज खराब हो जाएंगी। उसी तरीके से हमारी बॉडी में इमोशंस जो है, इमोशनल एनर्जी, एनर्जी जो फ्लो है, हम उसको रोक रहे हैं। कैसे रोक रहे हैं, मैं आने वाले टाइम पे अपने चक्रास वाला वीडियो लेकर आऊंगा, बट हमारी बॉडी में वो स्टोर हो जाती है वो इमोशनल एनर्जी। अब वो दब कर फंस जाती है वहां पर। अब वो इकट्ठी होती रहेगी, होती रहेगी, होती रहेगी और अचानक से फटेगी।
एक छोटे से इंसिडेंट पे। अब वो फट सकती है आपके एंगर से, फ्रस्ट्रेशन से, हेल्पलेसनेस से, एडिक्शन से, फियर से। एडिक्शन बहुत तरीके के हो सकते हैं। एडिक्शन सबसे ईजी है जहां पर हम उसको रिकग्नाइज भी नहीं कर सकते कि हमारी लाइफ में हो रहा है। Addiction of phone, TV, newspaper, porn, दोस्तों से बात करके किसी की कंप्लेन करना, गॉसिप करना, अलग अलग तरीके के एडिक्शन है। अब वो आ सकते हैं हमारी लाइफ में, वो दब सकते हैं और वो अचानक से फटते हैं ऑटोमेटिकली। पता नहीं कहाँ से मुझे गुस्सा आया उस पर्सन पे, कहाँ से मुझे ये इच्छा करी मैं अपने दोस्त को फ़ोन करके कोई तीसरे पर्सन की बुराई करूं। वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वो दब चुका था इमोशन। अब वो जैसे ही इंट्यूशन हमारे माइंड में आता है, हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, हम या तो उस चीज़ के लिए जाएं या ना जाएं। अब मैं जानता हूं मैं आपको कुछ भी बहुत ही एक डिफिकल्ट चीज़ बोल रहा हूं करने को। वो डिफिकल्ट ऐसे है कि कई बार हमको कुछ चीज़ें ऐसी करनी पड़ती हैं जो हमारे फेवर लिए होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कोई जॉब अप्लाई करनी है, मैं जानता हूं मेरे बेनिफिट के लिए है, और मेरी मेरी मेरा फ्रेंड मेरे को बोल रहा है या मेरी बहन मेरे को बोल रही है कि वो जॉब अप्लाई कर, वो जॉब अप्लाई कर, और उसके बोलने पर मैं वो जॉब अप्लाई नहीं कर रहा, तो मैं अपने ईगो की बात मान रहा हूं, क्योंकि मेरा ईगो बीच में आकर ये बोल रहा है कि उसकी कैसी मजाल कि ये मुझे बोले, उसकी कैसी मजाल ये मुझे बोले कि मैं जॉब अप्लाई करूं। तो आप ये बोल सकते हो कि मैं अपने इमोशन को फॉलो कर रहा हूं, बट आप अपने इमोशन को फॉलो नहीं कर रहे, आप अपने ईगो को फॉलो कर रहे हैं। अब क्या हो रहा है, बचपन में हमको जैसे ही वो इमोशनल एनर्जी को सप्रेस करने के लिए कहा गया था कि अपने इमोशन एक्सप्रेस ना करें, तो क्या हो रहा है, वो दब कर हमारी बॉडी में ठहर जाते हैं और हमारा जो अट्यूनमेंट है उससे, वो कनेक्शन जो है वो कट जाता है, कट कट नहीं, कमज़ोर हो जाता है। अब उस कमज़ोर कनेक्शन को एस्टैब्लिश करने के लिए आपको अंदर जाना पड़ेगा, वापस ये चीज़ पूछनी पड़ेगी मुझे गुस्सा क्यों आया, मैं वो जॉब अप्लाई क्यों नहीं करना चाहता, क्या मेरा ईगो बोल रहा है कि मुझे जॉब अप्लाई नहीं करनी चाहिए, कि क्या मेरे इमोशन बोल रहे हैं कि मुझे वो जॉब अप्लाई नहीं करनी चाहिए। ये क्वेश्चन हमेशा आप अपने आप से पूछ सकते हो कि कौन बात कर रहा है मेरी बॉडी में, मेरा ईगो या मेरा इमोशन। इमोशन हमेशा आपको सही डायरेक्शन में ले जाएंगे। तो एक चीज ये है कि आपको वो कनेक्शन वापस रीएस्टैब्लिश करने के लिए आप अपनी बॉडी में जा सकते हैं, अपनी बॉडी को अंदर से महसूस कर सकते हैं। आने वाले टाइम पे मैं ज़रूर बताऊंगा कि कैसे आप अपने चक्रास पे फोकस ला सकते हैं। बट जैसे ही आप अपनी बॉडी के अंदर महसूस फीलिंग लेकर आएंगे, आप वो कनेक्शन को वापस रीएस्टैब्लिश कर रहे हो, वो इमोशनल बॉडी को वापस जोड़ रहे हो। और दूसरी चीज़, आप अपने पैशन को फॉलो कर सकते हैं। कोई भी पैशन है, अगर आपको पेंटिंग करना पसंद है पेंटिंग कीजिए। अगर आपको ये यूट्यूब यूट्यूब वीडियोस देखना पसंद है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, शायद उस पर थम्स अप भी डालिए। या फिर आप अपने यूट्यूब वीडियोस ला सकते हैं, जो मैं कंटेंट ला रहा हूं उसको ही अपने तरीके से लेके आ सकते हैं। हर एक पर्सन का अलग अलग तरीका है, अलग अलग नजरिया है। कोई भी चीज कर सकते हैं आप, जो चीज में आपका पैशन है। जब तक आप अपना पैशन फॉलो करते रहेंगे तब तक चीजें आपके फेवर में जाती रहेगी। या फिर उसका अलग तरीका यह है, जैसे ही हम अपने पैशन को रोक देते हैं चीज़ें हमारे अगेंस्ट जाने लग जाती है। एक तरीके से हम जो चीज़ें नहीं चाहते वो हमारे साथ होती है। तो एक सिंपल तरीका यह है, जो आपका एक्साइटमेंट है वो फॉलो कीजिए, जो चीज़ें आपको पसंद है वो कीजिए। सो, दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। क्या चीज़ आपको ऐसी पसंद आई इस वीडियो में प्लीज़ बताइए। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस हैं प्लीज़ मुझे बताइए Instagram पे या कमेंट बॉक्स में। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू, थैंक यू.